ये वीडियो में Numerical Integration का एक जो सब सेक्शन है न्यूटन कोट्स फार्मूला, सॉरी दो सेक्शन है, Newton Cotes and Gaussian Quadrature. So यहाँ हम Gaussian Quadrature जी क्यू के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। न्यूटन कोट्स फार्मूला के ऊपर ऑलरेडी हम सेवरल वीडियोस बना के रख चुके हैं, अगर अभी तक आपने रिफ़र नहीं किया हो तो रिफ़र कर लेना, ठीक है। और ट्रेपेजॉइडल रूल के अंदर हमने बिगिनिंग में ही सारा रोड मैप बताया है Numerical Integration का। सो, वहाँ भी थोड़ा बहुत डिस्कशन किया है हमने Gaussian Quadrature फार्मूला के बारे में, बट मेनली ये फार्मूला में और तीन सब सेक्शंस है, one point, two point and three point, जिसको हम बोलते हैं n equal to one two three. तो ज़्यादातर क्वेश्चन के साथ ही बोला होगा यूजिंग वन पॉइंट और टू पॉइंट और थ्री पॉइंट, या कई बार क्या करते हैं कि तीनों फॉर्मेशंस एक ही एग्जाम्पल में पूछ लेते हैं, ठीक है। सो पहले तो ये फॉर्मूला हमें पता होनी चाहिए कि है क्या Gaussian Quadrature. तो आगे जाने से पहले मैं पहले जस्ट फार्मूला लिख देता हूँ, ठीक है, या रोड मैप बोल सकते हो आप। सो मेनली यहाँ कंडीशन ये है कि आपके पास जो Integration है उसकी range minus one two one ही होनी चाहिए, confirm minus one two one है तो ही Gaussian Quadrature में एंट्री मिलेगी, अदरवाइज नहीं, ठीक है। सो यहाँ हमारा एग्जांपल आप देख सकते हो, evaluate zero to one e raise to minus x one d x by Gaussian Quadrature. तो जब तक लिमिट ज़ीरो टू वन है हमें Gaussian Quadrature में एंट्री नहीं मिलेगी, यानी कि यूज़ नहीं कर सकते हम। सो, सबसे पहला टास्क हमारा ये होगा कि लिमिट को कैसे बदली जाए, है ना। सो, अगर नहीं है तो बदलने के लिए फॉर्मूला क्या है वो मैं बाद में लिख रहा हूँ, बट पहले केस डिस्कस कर लेते हैं कि मान लो माइनस वन टू वन है, ठीक है। सो यहाँ हमारे पास टोटल तीन सब सेक्शंस है, n equal to one, n equal to two, n equal to three. N equal to one में, n equal to to में एंड n equal to three, यानी कि one point, two point, three point. So one point में फार्मूला ये बनेगी two times f of zero, two times f of zero. अब एफ ऑफ एक्स तो यहाँ होगा हमारे पास, जस्ट एक्स की जगह जीरो रख दो, that's it, ठीक है। अब टू पॉइंट्स में एफ ऑफ माइनस, अब under root one by three, so under root one by three लिखो या वन अपॉन रूट थ्री लिखो, बोथ आर सेम, हाँ, क्योंकि वन का रूट तो वन ही होगा। So one upon root three भी लिख सकते हो या पूरा root, no problem, plus f of under root one by three, ठीक है। सो ये दोनों का फाइनल एडिशन कर दो, मीन्स एक्स की जगह आपको minus under root one by three use करना है तो ये मिलेगा, और एक्स की जगह under root one by three use करो तो ये मिलेगा। बाद में दोनों को एडिशन कर दो, Integration मिल जाएगा। और थ्री पॉइंट फार्मूला ये है कि eight by nine times f of zero plus five by nine times f of minus under root three by five plus f of under root three by five, ठीक है। सो तीनों का कॉम्बिनेशन ज़ीरो वाला भी आएगा और minus root three by five भी आएगा, plus root three by five भी आएगा। फाइव बाई नाइन से मल्टीप्लाई, एट बाई नाइन से मल्टीप्लाई, बट ये दोनों को फाइव बाई नाइन से, हाँ ये मत भूल जाना। सो, बस ये तीन फार्मूला है और तो कुछ करना नहीं है, नहीं टेबल बनाना है। अगर न्यूटन क्वाड्रेचर फार्मूला में है, न्यूटन कॉट्स फार्मूला में सॉरी, है ना, trapezoidal Simpson one third three by eight, तो वहाँ रिक्वायरमेंट है टेबल की, बट यहाँ टेबल नहीं। सो मेन पंगा यही है, माइनस वन टू वन नहीं है तो क्या करेंगे। सो इफ नॉट, मैं यहाँ लिख देता हूँ, if not then suppose, then suppose x जो आपके पास होगा उसको सपोज कर लो आप, b minus a by two into t plus b plus a by two, ठीक है। सो यस, लोअर लिमिट को ए बोल देंगे, अपर लिमिट को बी बोल देंगे। सो ए बी वो तो होगा हमारे पास। सो करना क्या है, b minus a by two into t plus b plus a by two equal to x equal to ये सपोज कर लो, तो हंड्रेड परसेंट आपका लिमिट वाला जो एग्जाम्पल है वो कोई भी लिमिट, हाँ मैंने तो यहाँ ये एग्जाम्पल में ज़ीरो टू वन है, बट ज़रूरी नहीं है आप nine to ten, five to zero, whatever जो भी लिमिट है सब माइनस वन टू वन में कन्वर्ट हो ही जाएगी। बट फंक्शन बदल जाएगा, हाँ, क्योंकि हम एक्स सपोज कर ले हैं, तो ये जो अंदर फंक्शन ओरिजिनल है वो आफ्टर सपोजिशन वो बदल के कुछ और हो जाएगा, तो नया फंक्शन मिलेगा और वो यूज़ करेंगे कैलकुलेशन में, that's it. So I hope formulation तो समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी पहला टास्क हमारा ये है, लिमिट को कन्वीनियंट फॉर्म में कन्वर्ट करो यूजिंग ये सपोजिशन, ठीक है। सो, यहाँ तक तो हम जस्ट इंट्रोडक्शन पार्ट में थे, एक्चुअल एग्जाम्पल अब शुरू होगा, ठीक है। सो, सबसे पहले हमारा ए क्या होगा ये एग्जाम्पल में, ज़ीरो, बी क्या होगा one, and yes of course f x क्या होगा, एफ एक्स क्या होगा e raise to minus x square. But ये एफ एक्स हमारा काम का नहीं है क्योंकि लिमिट हमारे जिस फॉर्म में चाहिए वो फॉर्म में नहीं है, है ना, इसलिए हम इसमें इंटरेस्टेड नहीं है, अभी ये फंक्शन में इंटरेस्टेड नहीं है। तो लिमिट कन्वर्ट करने के बाद न्यू फंक्शन मिलेगा, उसमें हम इंटरेस्टेड होंगे। सो, पहले लिमिट कन्वर्ट कर देते हैं ये फॉर्मूला यूज़ करके। सो पुट या suppose x is equal to b, b क्या है हमारा वन, है ना, वन माइनस ए क्या है ज़ीरो बाई टू, यानी कि वन हाफ लिख सकते हैं हम इसको, t plus b plus a यानी कि one plus zero by two, यानी कि one by two, one by two into t plus again one by two, या फिर वन बाई टू कॉमन भी तो ले सकते हैं। सो टी प्लस वन या फिर t plus one by two common लिख दो, समझ में आ रहा है? सब सेम ही है। सो फाइनली हम x equal to ये सपोज कर रहे हैं, है ना, x equal to ये सपोज कर रहे हैं हम। तो जहाँ x दिखेगा वहाँ हम ये डाल देंगे। सो Integration में देखो, ऐसा सपोज करने से ये जो लिमिट है ज़ीरो टू वन वो तो माइनस वन टू वन हो जाएगी। E raise to minus x square है, वहाँ हम इसका स्क्वायर डाल देंगे, वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। But d x, d x की जगह क्या डालेंगे? तो इसका मतलब इसका अगेन डेरिवेटिव लेना पड़ेगा, तब पता चलेगा कि डी एक्स की जगह क्या डालेंगे हम, ठीक है। सो इसका डेरिवेटिव लो या इसका डेरिवेटिव पता तो चल ही जाएगा। सो वन बाई टू तो कांस्टेंट है, है ना, टी का डेरिवेटिव हो जाएगा वन और वन का zero, so one plus zero one ही होगा, वन इंटू हाफ हाफ ही होगा, ठीक है। So d x is equal to क्या हो जाएगा, या फिर आ, दोनों साइड वेरिएबल अलग अलग है, ध्यान रहे इसलिए। सो चलो ये लिख देता हूँ। तो डेरिवेटिव करना है ना, तो वन बाई टू कॉन्स्टेंट रहेगा, या टी का डेरिवेटिव वन हो जाएगा, बट टी का अगेन करना पड़ेगा डी टी, है ना, टी का with respect to x. So d t by d x, d x को साइन ट्रांसफर कर सकते हैं या डायरेक्ट डी टी भी लिख सकते हैं यहाँ, और वन का तो ज़ीरो हो जाएगा, और एक्स का डी एक्स, है ना, या फिर वेरिएबल आप फिक्स कर दो, एक्स के साथ ही लेना है तो यहाँ टी का d t by d x हो जाएगा, एक्स का वन हो जाएगा, फिर अपॉन एक्स है वो साइड ट्रांसफर कर दो तो अभी यही आ जाएगा, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि डी एक्स की जगह आप क्या लिख सकते हो, डी टी बाई टू, जो जहाँ डी एक्स है वहाँ d t by two, x है वहाँ ये, और limit minus one to one हो जाएगी, ठीक है। यानी कि अब हमारा एग्जाम्पल बदल जाएगा, कैसे मैं यहाँ लिख रहा हूँ। सो फाइनली ये जो एग्जाम्पल था हमारा zero to one e raise to minus x square d x, अब ये हो जाएगा minus one to one e raise to minus x square की जगह इसका स्क्वायर। हाँ, सो एक काम कर देते हैं कि इसका स्क्वायर करना है ना, तो न्यूमरेटर का स्क्वायर अलग कर देते हैं, डिनोमिनेटर का अलग कर देते हैं, ठीक है। So t plus one the whole square, t plus one the whole square upon two square, यानी कि मैं फोर कर देता हूँ, into yes d x, d x की जगह हम डाल सकते हैं one by two d t, clear. So ये हो गया हमारा एफ एक्स। अब न्यू फॉर्मेट, अब सूटेबल फॉर्मेट में आ गई, आप देख सकते हो minus one to one f x d x, but yes f x की जगह हमारे पास अभी ये है, ठीक है। सो मैं यहाँ जस्ट लिख देता हूँ कि अब हमारे पास एफ़ एक्स की जगह क्या है, या एफ़ टी भी लिख सकते हो आप, वेरिएबल टी है तो एफ़ टी लिखो, नो प्रॉब्लम, एफ टी लिखो, क्या हो जाएगा, वन बाई टू को आगे ले लो, ये मल्टीप्लिकेशन में इसलिए इसको आगे ले लेता हूँ, e raise to minus t plus one the whole square by four. I hope समझ में आ रहा होगा, ठीक है। सो ये है हमारा एफ टी। अब वन पॉइंट से इसका आंसर, और इसको दोबारा ना लिखना पड़े इसलिए मैं आई नाम देता हूँ, Integration है इसलिए मैं आई नाम दे देता हूँ, ठीक है, पूरा का पूरा दो बार ना लिखना पड़े इसलिए, ठीक है। तो ये हमारा ओरिजिनल फॉर्मेट था, बट हम काम नहीं कर सकते थे क्योंकि रिक्वायर्ड फॉर्मेट से वो अलग था, इसलिए हमने कन्वर्ट कर दिया, बट यस अब हम जा सकते हैं, ठीक है, ओके। सो अब एन इक्वल टू वन के लिए मैं Integration की वैल्यू क्या होगी बता रहा हूँ। सो एज पर फार्मूला मैं फिर से आपको बता दूँ, वन पॉइंट में एज पर रूल क्या होना चाहिए, टू एफ ज़ीरो, हाँ two f zero, so two f of zero, तो टू तो टू रहेगा। अब एफ ऑफ ज़ीरो कैसे निकालेंगे, तो एफ ऑफ ज़ीरो निकालना है तो टी की जगह ज़ीरो रखो। सो यहाँ से क्लियर दिख ही रहा है, वन बाई टू तो रहेगा, ई रेस टू यहाँ ज़ीरो प्लस वन वो तो वन ही होगा ना, वन स्क्वायर भी वन ही होगा, so e raise to minus one by four, ठीक है। ओके, सो कैल्सी यूज़ कर लेते हैं। ओके, क्या करना है, वन बाई टू पहले लिखना है, सो मैं ब्रैकेट में वन बाई टू कर देता हूँ, है ना, तो इसका हिसाब अलग से। अब मल्टीप्लिकेशन में क्या करना है, ई, सो मुझे पता है ई है वो येलो कलर में है, इसलिए शिफ्ट एक्टिवेट करना पड़ेगा। सो शिफ्ट ई करेंगे तो ई आ जाएगा, बट एक रूल है कि ई के बाद हम जो भी लिखेंगे वो पावर में जाएगा, और यहाँ मुझे भी पावर में ही लिखना है, ठीक है। ओके, बट पावर में क्या लिखना है, टी तो मैं ज़ीरो डाल रहा हूँ, सो वन है ना, one square one, one by four, minus one by four लिखना है। सो अगेन मैं ब्रैकेट करके minus one by four bracket over लिख रहा हूँ, समझ में आ रहा है। तो ये पूरा वैसे भी ई के पावर में ही है, and that's it, function over. So equal to करेंगे, आंसर मिल जाएगा, और वो है और चार डेसिमल तक हम लिखेंगे बाद में राउंड ऑफ, ठीक है। So yes zero point three eight nine four, चार डेसिमल हो गए, उसके बाद ज़ीरो है, सो लिखने की ज़रूरत नहीं है। और फाइनली इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, है ना, सो मल्टीप्लाई बाय टू कर दो, सो आंसर क्या मिलेगा, approx zero point seven seven eight eight.
ठीक है? सो ये है Integration का आंसर वन पॉइंट में। अब टू पॉइंट में जाना है। अब वन पॉइंट में ऑब्वियसली बहुत एरर रहेगी हाँ। एग्जैक्ट जो एक्यूरेट आंसर है उससे बहुत दूर होगा विथ एरर। अब इसमें एरर कम हो जाएगी और देख लेते हैं। सो टू पॉइंट में हमारा आंसर क्या होगा? एफ ऑफ, पहले मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ, F of minus one by root three, पूरा का पूरा स्क्वायर रूट भी लिख सकते हो, and one by root three. I hope clear होगा, अभी फिर से दिखा देता हूँ, चलो पर ही लिखी है, ठीक है। सो टू पॉइंट के लिए f of minus root by three, root one by three या वन अपॉन रूट थ्री भी लिख सकते हो, f one upon root three या पूरा स्क्वायर रूट, ठीक है। ओके यस, अब, अब क्या करना है मैं पहले दिखा दूँ आप लोगों को। ये minus one by root three डालना होगा टी की जगह, ठीक है। अब कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म है और वैल्यू भी कॉम्प्लिकेटेड है, बट यस साइंटिफिक कैलसी है तो हम क्यों टेंशन ले। सबसे पहले हमें क्या करना है, इसकी वैल्यू क्या होगी वो हमें नहीं याद रखना है, उस कैलसी को याद दिला देना है। फिर वो कैलसी याद कर लेगा और जहाँ जहाँ टी आएगा वहाँ हम कैलसी को बोलेंगे भाई तू बोल, भाई तू बोल, है ना, हमें नहीं याद। ओके सो पहले मैं आंसर कैलसी में स्टोर करवा रहा हूँ, ध्यान से देखो, कैलसी ऑन कर देते हैं। अब माइनस, ठीक है, so minus one one by root three, root की रेडीमेड की है, स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है ना, minus one by root three. अब इक्वल टू करेंगे ना तो उसकी जो भी वैल्यू है कैलसी याद कर लेगा, हमें नहीं याद करना है, है ना। बट याद रहे एक भी की अब प्रेस नहीं करनी है, अदरवाइज कैलसी भी भूल जाएगा, ठीक है। So minus one by root three की वैल्यू कैलसी को याद है जब तक हम कोई की प्रेस नहीं करते हैं तब तक। ओके, अब डायरेक्ट ये हमें किसको देना है, फंक्शन को, चलो दे ही देते हैं। सो फंक्शन यहाँ है, ठीक है। सो फंक्शन में पहले वन हाफ कर देते हैं मैं, ठीक है। सो वन हाफ कैसे करना है, into bracket one divided by two, one half हो गया। <clears throat> Okay, अब ई टू द पावर करना है, है ना, e to the power. So shift करके एल एन वाली की प्रेस करेंगे ना तो ई तो आ जाएगा। अब ई के बाद बहुत कुछ लिखना है, हाँ? बहुत कुछ लिखना है, इसलिए ब्रैकेट तो मैंडेटरी है। सो ब्रैकेट कर देते हैं। अब उसमें इसका भी तो स्क्वायर करना है, सो अगेन ब्रैकेट करना पड़ेगा, बट ब्रैकेट करने से पहले पहले मैं ये माइनस लिख देता हूँ। चलो ये माइनस हो गया। अब फिर से मैं ब्रैकेट बना रहा हूँ, वो किसके लिए, t plus one the whole square करना है ना, इसके लिए। सो फिर से ब्रैकेट कर रहा हूँ, ठीक है। ओके, सो यस, अब टी की जगह हम लिखेंगे आंसर, क्योंकि टी की जगह वैल्यू क्या डालनी है वो कैल्सी ने याद रखा है, मैंने नहीं, है ना। सो टी की जगह हम की प्रेस करेंगे आंसर, है ना। अब प्लस वन, प्लस वन, वो ऊपर वाला ब्रैकेट ओवर करके उसका स्क्वायर कर देंगे। सो ब्रैकेट ओवर और स्क्वायर की रेडीमेड की है, ठीक है। सो ऊपर का हिसाब हो गया। हाँ, अभी डिवीजन करना है। सो डिवीजन क्या करना है, डिवाइड बाय फोर। चलो फोर कर देते हैं। और अब फुल एंड फाइनल दूसरा ब्रैकेट ओवर कर देते हैं। ई के पावर के लिए हमने बना के रखा था, अगर वो क्लोज नहीं करोगे तो सिंटैक्स एरर, मैथ एरर आ जाएगी। सो सॉरी सिंटैक्स एरर आएगी, है ना, ब्रैकेट नहीं कर रहे हो तो। सो दूसरा ब्रैकेट भी क्लोज कर दिया। और अब जस्ट इक्वल टू की प्रेस करनी है, पूरा आंसर आ जाएगा हमारे पास, इक्वल टू, ठीक है। चार डेसिमल तक उठा लो। So zero point four seven eight one, one के बाद सिक्स है इसलिए टू कर देंगे, है ना। So four seven eight two, zero point four seven eight two. अब सेम प्रोसेस, बट ये नेगेटिव लिख रहे थे, वो नेगेटिव नहीं लिखेंगे। So let us do it quickly. तो पहले मैं वन अपॉन रूट थ्री कर देता हूँ, इक्वल टू, अब कैल्सी ने याद रख लिया, अब वन हाफ कर देंगे ब्रैकेट में। अब ई करना है इसलिए शिफ्ट ई, ई के बाद डबल ब्रैकेट, हाँ, क्योंकि स्क्वायर भी तो आगे जाके करना है इसलिए एक ब्रैकेट, और ब्रैकेट के बाद नेगेटिव साइन करने के बाद दूसरा ब्रैकेट, सो नेगेटिव साइन करने के बाद दूसरा ब्रैकेट। अभी टी की जगह answer plus one, answer plus one bracket over और उसका स्क्वायर रेडीमेड की है, डिवाइडेड बाय फोर, दूसरा ब्रैकेट ओवर, इक्वल टू की प्रेस करेंगे, सेकेंड टर्म का आंसर मिल जाएगा। और वो क्या है, zero point two six eight four, four के बाद थ्री है सो फोर ही रखेंगे। और फाइनली ये दोनों को ऐड कर दो, ये दोनों को ऐड कर दो तो फाइनल आंसर मिल जाएगा, बट उससे डिफरेंट होगा, हाँ, क्योंकि इसमें तो बहुत ज़्यादा एरर है, वन पॉइंट में मैक्सिमम एरर रहती है। Okay, so point four seven eight two plus point two six eight four equal to, and yes answer is zero point seven four six six, ठीक है। सो यहाँ था सेवन सेवन एट एट जो कि करेक्ट नहीं है, uh, इससे ज़्यादा करेक्ट ये है zero point seven four six six, two point से हमें जो मिल रहा है वो क्लियर। बट अभी गेम ख़त्म नहीं हुई <coughs> अभी थ्री पॉइंट से भी करना है। सो थ्री पॉइंट से तो सबसे पहले मैं फार्मूला लिख देता हूँ जो कि अभी अभी हमने लिखी थी, दिखा भी देता हूँ ना। Eight by nine F zero, five by nine F minus root three by five F root three by five.
चलो दिखने देता हूँ उसे समझ में आ जाए। Okay so eight by nine F zero plus five by nine bracket F minus under root three by five plus F plus under root three by five, that's it, bracket over. अब ये तीन वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, बट यस हम क्यों टेंशन ले, ठीक है, हमें तो सब काम कैल्सी से करवाना है, that's it. Okay so Calci operate करने में गलती नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज केस प्रॉब्लमेटिक बन जाएगा। क्लियर? चलो थोड़ा सेट कर देता हूँ। ओके <clears throat> ठीक है, अब एट बाई नाइन, अब एफ ऑफ ज़ीरो कैसे करना है वो हमें पता है, बट फिर भी चलो मुझे कैल्सी के पास करवाना है, तो मैं ज़ीरो प्रेस करूँगा, इक्वल टू प्रेस करूँगा, कैल्सी ने ज़ीरो याद रख लिया, अभी फंक्शन फॉलो करना है, so into bracket one divided by two bracket over, फिर ई का पावर में जाना है, है ना, ई के पावर में जाना है, इसलिए शिफ्ट करके ई। अब ई के बाद नेगेटिव भी करना है, स्क्वायर भी करना है, इसलिए मैं दो एक ब्रैकेट ओपन करके ये नेगेटिव कर देता हूँ, फिर दूसरा ब्रैकेट अगेन ओपन करके T plus one, but T Calci ने याद रखा है, मैंने नहीं रखा है ना, सो टी की जगह आंसर करेंगे, answer plus one, answer plus one bracket over, फिर स्क्वायर करना है, रेडीमेड की है, डिवाइडेड बाय फोर करना है, और यस फाइनल दूसरा bracket over, equal to की प्रेस करेंगे zero point three eight nine four, zero point three eight nine four. अब फाइव बाई नाइन ब्रैकेट, अब ये वैल्यू कैल्सी के पास स्टोर करवा देता हूँ मैं पहले, चलो यहाँ ले लेता हूँ कैल्सी, ठीक है, yes. Okay so minus root three by five को पहले स्टोर करवा लेता हूँ, ऑन कर देता हूँ, ठीक ना, माइनस, इसलिए माइनस पहले प्रेस कर देते हैं, under root three by five, so under root के बाद ब्रैकेट में थ्री बाई फाइव, हाँ three by five bracket over, so इसका मतलब minus under root three by five bracket इसलिए करना पड़ेगा, ब्रैकेट नहीं करेंगे ना तो रूट के अंदर जस्ट थ्री आएगा, डिवाइडेड बाई फाइव में रूट अप्लाई नहीं होगा, इसलिए ब्रैकेट कंपलसरी करना पड़ेगा, ठीक है। सो ये वैल्यू इक्वल टू में करूँगा तो ये जो भी इसकी वैल्यू है वो कैल्सी ने याद कर ली, मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे अब फंक्शन को फॉलो करना है, ठीक है। So one half, one half, फिर ई का पावर करना है, इसलिए शिफ्ट ई, अब ई के बाद नेगेटिव करना है और पावर भी करना है, इसलिए एक ब्रैकेट के बाद मैं करता हूँ नेगेटिव, अगेन पावर और टी प्लस वन। अब टी की वैल्यू कैल्सी के पास से निकालनी है, आंसर में स्टोर्ड है, so answer plus one bracket over, फिर उसका स्क्वायर कर देंगे, है ना, T plus one whole square, in fact T है वहाँ हमने आंसर की प्रेस की, डिवाइडेड बाय फोर कर दो, Second bracket over and yes this is our answer. क्या है, चार डेसिमल तक जाना है, बट फिफ्थ है वो एट है, इसलिए यहाँ सिक्स की जगह सेवन करना होगा। So zero point four nine three seven, four nine three seven, same process फिर से रिपीट, बट अब नेगेटिव साइन नहीं रखेंगे। So under root three by five, under root into bracket three by five bracket over equal to, कैल्सी ने याद कर लिया, अभी फंक्शन को फॉलो करते हैं। So in, uh, yes into bracket one divided by two bracket over shift e raise to minus bracket करके minus again bracket answer plus one, हाँ answer plus one bracket over square divided by four again bracket over. ये पूरा फंक्शन हमने ऑर्डरिंग कर दिया, इक्वल टू की प्रेस करो, आंसर मिलेगा zero point two two seven five. Five के बाद थ्री है, सो राउंडिंग ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ओके, अब फुल एंड फाइनल सिंप्लीफिकेशन कर देते हैं। सो, पहले मैं इसका कर देता हूँ कंप्लीट एक साथ, है ना। So point three eight nine four multiply by eight कर देते हैं, multiply by eight, yes, and divided by nine कर दो। सो ये कंप्लीट मिला zero point three four six one के बाद थ्री है, इसलिए ऐसे ही रखेंगे। ओके, अब प्लस प्लस अब इसका पूरा फाइनलाइजेशन करते हैं। पहले दोनों का मल्टीप्लाई कर दे, सर एडिशन कर देते हैं ना। So point four nine three seven plus point two two seven five, ठीक है, इक्वल टू, यस, ये दोनों का एडिशन हो गया। अभी फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, so multiply by five equal to, और अभी डिवाइड बाय नाइन कर दो, so divided by nine equal to क्या मिला, zero point four zero zero and six के बाद सिक्स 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 है, इसलिए मैं सेवन कर देता हूँ, ठीक है। और फाइनली यस, ये दोनों का एडिशन कर दो, गेम is over, right. क्या होगा, point three four six one plus point four double zero seven, ये उससे भी करेक्ट आंसर मिलेगा zero point seven four six eight, zero point seven four six eight, और प्रीवियस में zero point seven four six six था, है ना, तो ये भी करेक्ट था, बट एक्यूरेट, उससे भी एक्यूरेट आंसर थ्री पॉइंट से मिलेगा, जो कि zero point seven four six eight है, है ना। सो इसका answer zero two one e raise to minus x square d x का आंसर होगा <clears throat> zero point seven four six eight. अब एग्जाम में जो डिमांड है उसके हिसाब से हमें जाना होगा। वन पॉइंट है तो ये, टू पॉइंट है तो ये, थ्री पॉइंट है, मोस्टली वन पॉइंट तो हो नहीं सकता, क्योंकि अभी सिंगल लाइन में थोड़ा कोई पूछेगा, है ना, फालतू बन जाएगा क्वेश्चन पूरा। इसलिए या तो टू पॉइंट या थ्री पॉइंट सिंगल पूछ सकते हैं, या तीनों साथ में भी आ सकता है। सो I hope yes Gaussian quadrature formula 1.2.3 point clear होगा। एक फ्रेम में ला देते हैं पूरा, यस क्लियर। ओके, सो और भी अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो आप दूसरे एग्जाम्पल्स लेके, और in case of any doubt query question आप रिप्लाई कर सकते हो, ट्राई करेंगे आपके डाउट सॉल्व करने का, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई न्यू मेथड के साथ।